राधे राधे दोस्तों, आज मैं अपने वीडियो में आपको आलू baigan और palak के सब्जी के साथ मैं घर भी दिखलाने वाली हूँ, जो हमने बेचने के पर्पज़ से बनाया हुआ है। ये देखिए है baigan, जो कि आप देख करके समझ रहे हो लौकी है। baigan, आलू और palak की सब्जी बड़ी ही ज़ोरदार लगती है खाने में। आज के ट्रेंड में चल गया है कि हर जगह लोग केवल पनीर यही सब खाना पसंद करते हैं, लेकिन ये सब सब्जियाँ आप बना करके खाइए, आपको बहुत ही tasty और बहुत ही अच्छा लगता है। दूसरी बात, हेल्दी भी बहुत ज़्यादा होता है, इसमें मसाले भी कम से कम यूज होते हैं। देखिए हमने दो बड़े चम्मच तेल लिया, सरसों के तेल में आप बनाइएगा इसको, और वो भी लोहे की कढ़ाई में, तो ये सब्जी बहुत अच्छी बन करके तैयार होती है। दो चम्मच सरसों के तेल में हमने तड़के में जीरा डाल दिया, हींग डाल दिया, उसके बाद हमने आलू को डाल करके, छोटे-छोटे आलू को डाल करके फ्राई कर दिया। फ्राई करने के बाद फिर हमने baigan को काट करके धुल लिया था, फिर उसके बाद हम baigan को भी फ्राई कर, कर रहे हैं। हम यहाँ पर एक और बात आपको बताना चाहेंगे कि baigan को काटने से पहले आप हमेशा धुल लीजिएगा। ये हमने बड़े बुजुर्गों से सुना है कि baigan को अगर आप बिना धुले ही काटते हैं तो उससे कुछ ग्रह नक्षत्र कुछ खराब होता है, इसलिए baigan को आप जब भी काटिएगा तो काटने से पहले एक बार थोड़ा ही धुल लीजिएगा, लेकिन धुलिएगा ज़रूर। फिर देखिए हम आलू और baigan को खूब अच्छे से फ्राई करेंगे, क्योंकि इस सब्जी में कोई तेल मसाला बहुत ज़्यादा पड़ना नहीं, नहीं है, इसलिए भूनने का इस सब्जी पर बहुत ही असर पड़ता है। देखिए हमने आलू और baigan को भून करके पूरा लाल लाल कर लिया, देखने में मेरी सब्जी अच्छी लग रही है। अब हम इसमें दो टमाटर काट करके डाल देते हैं और इसके साथ साथ बहुत ही कम मसाला पड़ता है। देखिए हमने एक चम्मच डाल दिया है गरम मसाला प्लस हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक डाल दिया। नमक आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा। और उसके साथ हमने डाल दिया है यहाँ पर लाल मिर्च थोड़ा सा, क्योंकि हमने कटी हुई हरी मिर्च भी तीन इसमें डाला हुआ था, थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल दिया। डाल करके हमें फिर से इन्हें कम से कम पाँच मिनट तक भूनना है। जब नीचे नीचे हल्का हल्का कढ़ाई में जब लगने लगता है सब्जी, तब तक थोड़ा सा भूनना है। आप भुनिएगा सब्जी को और इसकी खुशबू भी बड़ी ही अच्छी आती है। और ये सब्जी ऐसी है जो कि कई चीज़ों के साथ चल जाती है। और यहाँ पर देखिए हमने palak को आधा सब्जी बनने से आधा घंटा पहले ही काट करके धुल करके रख लिया था, क्योंकि palak में पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगर palak में पानी होगा तो सब्जी अच्छी नहीं बनती है, तो palak का पानी सारा निकल जाना चाहिए। अब देखिए हमने कटे हुए साफ़ सुथरे palak को इस भुने हुए सब्जी में डाल दिया और डालने के बाद अब हम इसको फिर से चला रहे हैं। ऊपर से नीचे आप अच्छे से यहाँ पर चला लीजिएगा। और अब यहाँ पर सब्जी दोबारा नहीं लगेगी, क्योंकि palak थोड़ा बहुत तो पानी अपने आप ही छोड़ता है। देखिए हमने कितने अच्छे से यहाँ पर चला रहे हैं और ऊपर नीचे चलाने के बाद आपको इसे ढक करके कम से कम दस मिनट तक मीडियम टू स्लो फ्लेम में पकाना है और बस सब्जी पूरी बन करके आपके तैयार हो जाएगी। देखिए मेरी सब्जी देखने में पूरी सिजलर जैसी लग रही है। देखिए सब्जी आप पराठा के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है, सुपर tasty और हेल्दी भी उतना ही ज़्यादा है। देखिए मेरी सब्जी बन करके तैयार हो जाइए, हो गई है। आप बच्चों को खिलाइए, बच्चों को भी ये सब्जी पराठे के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, बड़े बुजुर्गों की तो कोई बात ही नहीं है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिए। देखिए ये हमने घर बनवाया है, बेचने के पर्पज़ से ये घर बना हुआ है।
ये घर बनने, बना तो पूरा है नहीं, हम पहले ये वीडियो बनाने का मेरा कुछ अलग ही पर्पज़ है। क्या होता है, घर बनाने वाले क्या होते हैं, पूरा बिल्डिंग खड़ा कर देते हैं, उसके बाद फिर वो वीडियो पूरा सब में शेयर करते हैं। घर के अंदर क्या लगा हुआ है, ईंट क्या लगा हुआ है, कैसा क्या सामान यूज हो रहा है, ये कोई भी नहीं दिखलाना चाहता, क्योंकि अंदर अंदर बहुत ही अलग अलग कलाकारी चलती है। तो देखिए हम सीमेंट आपको दिखला रहे हैं किस तरह से क्या हो रहा है। और अभी ये काम हमारा घर का चल ही रहा है। अगर किसी को भी चाहिए घर तो आप हमें ज़रूर ज़रूर बताइएगा, हम इसके बारे में डिस्क्रिप्शन में दे देंगे सारे इससे रिलेटेड नॉलेज। और आप हमारे इस घर में ईंट को देखिएगा, ईंट जो है बहुत ही अव्वल दर्जे का, बहुत ही अच्छा वाला ईंट लगा हुआ है। एक ईंट का दाम आठ रुपये है, सोचिएगा आप। हमने ये घर ऐसा घर बनवाया है कि ये हम बनवा करके खुद भी इसमें रह सकते हैं। मेरे हस्बैंड का ये कहना था कि आप जो भी सामान दो किसी को अच्छा सामान दो, चार पैसे कम कमाओ लेकिन सामान अच्छा बनाओ। तो देख लीजिए ईंट कैसा हमारा बन करके तैयार हो रहा है। जो भी जानकारी चाहिए आप हमें मैसेज करिए। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब।